दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे 1st year class के 11th class के इंगलिस का हॉन बिल जो बुक आपके NCRT की नई सिलेवस के रूप में रखे गई है उसका second chapter जिसका नाम है we are not afraid to die if we can all be together जिसको लिखा है दोस्तो written by Gordon Cook and Alan East के दौरा फिर repeat करता हूँ Gordon Cook and Alan East के दौरा तो प्लीज साथियों एक वार हमारे साथ chapter का नाम बोल दिजिए we are not afraid to die we are not afraid to die second chapter का नाम क्या है जो कि हमारे सिलेवस में रखा गया है we are not afraid to die if we can all be together और ये composed sorry written by okay Gordon Cook and Alan East दोस्तो अगर हम बात करें आप से इस chapter की बात करें तो इस chapter में हम आपको बताएंगे तीन साल की वायज के बारे में तीन साल की जो है समुदरी यात्रा के बारे में डिसकस करेंगे जिसमें main characters जो रहते हैं इसका जो narrator दिखाया जाता है दोस्तो वो from play mouth England का होता है 37 year old एक business man दिखाया जाता है दोस्तो वो narrator होता है उसकी wife होती है जिनका नाम होता है Mary और एक इनका बेटा इससे story में दिखाया जाता है six year old जोनाथन जिसका नाम होता है और एक पुत्री दिखाया जाती है seven year old सुजायनी कौन होता है सुजायनी और इनकी एक जिस boat से इनकी एक असाधरन boat होती है जो कि बहुत मजबूत होती है हर तरीके के तुफानों के साथ okay वो तुफानों में भी जो है बेहतर तरीके से उनका साथ नहीं छोड़ती उस boat उस नाव का जो कि उनका हमसफर होती है दोस्तो उसका नाम होता है बेबाकर ओके जो की 23 मीटर लॉंग होती है और 30 टन की होती है क्या कहा 23 मीटर लंबी होती है और उसका बज़न जो होता है वो 30 टन होता है दोस्तो sell down और यह यात्रा करते हैं कि शोर okay sell down the best cost of Africa the cap town के लिए तो हम इसके बारे में बहुत discuss बहुत brief सा हमने तुमें okay about the lesson बताया है अब हम बात करेंगे आप लोगों से chapter की chapter में मैं पहले भी बता चुका हूँ आप लोगों के साथ discuss कर चुका हूँ English आप लोग अपने आप देखोगे English को मैं नहीं पढ़ूँगा मैं सिर्फ Hindi story आपके साथ discuss करूँगा साथियो तो अगर हम Hindi story की बात करें तो दोस्तो समय होता है हमारा जुलाई का किस समय होता है जुलाई का समय होता है यानि कि 1976 का समय चल रहा होता है दोस्तो मैं और मेरी पतनी यानि कि मैं मेरी पतनी जिनका नाम क्या होता है मैरी याद रखना मैं पूछूंगा कि नेरेटर की पतनी का नाम क्या है जो इस कहानी को बता रहा है कहानी को कह रहा है नेरेटर उसकी पतनी का नाम क्या दिखाया जाता है मैरी M.A.R.Y. यानि कि बहे और उसकी पतनी मैरी और 6 वर्स का एक बेटा दिखाया जाता है जिसका नाम क्या होता है जोनाथन बेटा क्या नाम होता है जोनाथन और 7 वर्स की एक बेटी होती है जिसका नाम होता है सुजैन तो कौन कौन सबसे पहले कौन नरेटर इसके बाद उसकी पत्नी मेरी और उसका बेटा जोनाथन छे वर्स का होता है और साथ वर्स की उसकी बेटी होती है जिसका नाम क्या होता है सुजैन होता है तो एक बार अच्छा बता भी दो कि यह यात्रा कब शुरू होती है जुलाई 1976 में शुरू होती है और जब यह जुलाई 1976 में दोस्तों शुरू होती है तो कौन लेकक यानि कि नेरेटर उसकी पतनी मेरी और उसका 6 साल का बेटा जोनातन और 7 साल के बेटी सुजाएन के साथ जो हैं ये यात्रा पर निकलते हैं, मैं 200 बरस पूर्व कैप्टन जेम्स, कितने बरस पूर्ब दोस्तों, 200 बरस पूर्व कैप्टन जेम्स कुक दोरा, चलाइ गई संसार का चक्र लगाने वाली समुद्री यात्रा को दोराने के लिए, इंग्लेंड के प्लाइ माउट यानि कि जो प्लाइ माउट होता है इससे चले तो इसका मतलब यह हुआ दोस्तो लेखक ने अपनी यात्रा कहां से शुरू की प्ले माउट से शुरू की और इससे 37 वर्स पूर्व जेमस कैप्टन जेमस कुक थे उनके द्वारा जो है वो पहले भी यात्रा जो है समुद्री यात्रा की जा चुकी थी उसी यात्रा को दोहराने के लिए जो है लेखक भी नरेटर भी जो है अपनी बच्चों के साथ और पत्नी के साथ निकल पड़ा है फिर देखो और यह यात्रा सुरू होती है प्ले माउसे मैं 37 वर्स का ब्यापारी यानि कि यह जो लेखा कहानी बता रहा है उसकी उम्र कितनी है 37 वर्स और ब्यावसाय क्या है वो एक बिजनीसमैन है एक ब्यापारी है उसकी पतनी मेरी कई वर्सों से उस प्रिशिद्ध खोज करता का अनुसरान करने का सपना देख रहे थे कि मैं भी जो है जेम्स कुक की तरहे पूरी समुद्री यात्रा को करूँ एक बार पूरी समुद्री यात्रा को घूमूँ ओके पूरा विश्च घूमूँ तो ये भी ऐसा ही कुछ सपना देख रहे थे सबी लोग पूरा परिवार अब हुआ क्या कि पिछले 16 वर्सों में हमने अधिकतम खाली समय बेटेन के समुद्र में अपने समुद्र गामी कौसल को तेज बनाने में लगाया था यानि कि ये पिछले लाश्ट 16 यर्स से 16 सालों से अपना जादेतर समय जो है वो समुद्री यत्राओं में ही ब्यतीत करते हैं इसके बाद हमारी नाओ और उस नाओ का क्या नाम होता है एक वार और पिर बता दिजे साथियो ओके बेबाकर क्या नाम होता है बेबाकर और वो नाओ की लंबाई कितनी होती है तेज मीटर लंबी होती है अच्छा वो कितनी भारी होती है उसका बजन कितना होता है ओके यहाँ पर हम जैसे ब्यबसान्यों ने बनाया था यानि कि जो जितने उसके साथ बिजनिसमेन थे उन्हों ने उस नाओ को बनाया था तता हमने उसमें साथ सामाल लगाने और तुफानी मौसम में परखने के में कई मैने बिताए थे यानि कि उस नाओ को तयार करने में काफी समय लग गया उसको सजाने में और इस बात को जस्टिफाई करने में इस बात को यानि कि यह खराह मौसम में क्या हमारी नाओ हमारा साथ देगी या नहीं इस बात का विश्वास करने के लिए उन्होंने कई उस नाओ पर ट्रक्टिकल भी है अब देखो दोस्तो नाओ के बारे में पता लग जया कि लंबाई कि दिना का नाम क्या था ओके बेबाकर नाम था 30 मीटर लंबी थी 30 ठन जो है लकड़ी की बनी हुई भारी नाओ थी अब क्या हओ अपनी 3 वर्स की यानिकि 3 वर्स की यानि कि दिफास लेग आप दे प्लाइन थी यर्स, ओके, तीन सालों में उतने कितने किलो मीटर की यात्रा जो है वो खुशी-खुशी कर ली थी पूरी, एक लाख पाँ, क्या लिखा है, यानि कि यहाँ पर देखेगा, एक लाख पाँच हजार किलो मीटर लंबी, आयोजित यात्रा का प्रिथम चरण, जो कि अफरीका के पच्चमी घाट के साथ केप टाउन तक हासी खुशी के साथ बितीत हो गई, नानि कि इन्होंने प्रिथम चरण में, ओके, फस फेज में, कितना, फस प्लाइन में, जो फस लेग आप दी, आवर प्लाइन था, तीन साल में, तो फस फेज में, उन्होंने कितनी एक लाख, पांच हजार किलो मीटर की जनरी, जो है बहुत खुशी-खुशी पूरी का लिए, जो कि अफरीका के पच्चमी टट के साथ केप टाउन तक की दूरी थी, बहाँ पूर्व की ओर बढ़ने से पहले, और जब ये बहाँ स पूर्व की ओर बढ़ने से पहले, हमने बिश्व के सबसे तूफानी समुद्रों, दच्चनी हिंद महासागर का सामना करने के लिए, दो नाविक लिए, और इन दोनों नाविक का नाम आपको याद रखना है, दो नाविक लिए, एक अमेरिकी नाविक थे, जिनका नाम था लेरी बिजिल, क्या नाम था, फिर रिपीट कर देता हूँ, लेरी बिजिल, क्या नाम था अमेरिकन, लेरी बिजिल, और दूसरे का नाम था, सुईस हार्व सैगलर, सुईस हार्व सैगलर, क्या नाम था, सुईस हार्व सैगलर, ये दूसरे का नाम था, इसके बाद हम बात करेंगे साथियों केप ताउन से यहां से चलना शुरू कर देते यानि केप ताउन से चलने के दूसरे दिन हमारा मुकाबला बहुत बड़े तूफान से होने लगा अब इनके रास्ते में एक बहुत बड़ा तूफान आया बे अगले कुछ सबताहा तक लगातार चलते रहे तूफानों की तो मुझे चिंता नहीं थी जो तूफान आ रहा था क्योंकि उन्हें पूरा भारोसा था कि हमारी जो नाउ है बेवाकर वो तूफानों में हमारा साथ नहीं चुड़ गया नहीं कि बहुत अच्छे तरीके से तैरती रहेगी लेकिन उनको चिंता थी तो लहरों से क्योंकि लहरें जो हैं वो 15 मीटर उचाई तक उठकर के आती थी लहरें लेकि लहरों का आकार बहुत भेयानक था बड़ा ड्राबना था भयाबय था जो कि 15 मीटर हमारे मुक्ष मस्तूल जितना उचा था जिससे नाओ को खेते हैं जो आगे लगा होता है उससे भी 15 मीटर उचा यानि कि उस मस्तूल के बराबर लगभग उस समुदर की लहरें जो हैं वो नजर आ रही थी तो अब समझाया होगा इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तो कि 25 दिसंबर को देखिए ये डेट बहुत अच्छे से आपको याद रखना है 25 दिसंबर को हम केप टाउन से 3500 किलो मीटर पूर्व में थे माली जे कहीं केप टाउन सेहर है केप टाउन सेहर से लगवग हम 3500 किलो मीटर किसकी और पूर्व की और इस्ट में था मौसम बहुत खराब होने के बावजूद भी हमने छुटी सांदार तरीके से मनाई यानि कि हमको बिलकुल भी किसी तरीकी की कोई परवा या किसी तरीकी की कोई चिंता साथियो नहीं थी अब हुआ क्या आगे क्रिस्मस पेण के साथ यानि कि बहाँ पर क्रिस्मस का त्यहार आगया तो क्रिस्मस पेण के साथ उन्होंने बड़े आनंद पूर्वक हरसो उल् कि मौसम जरूर बदलेगा और बदल भी गया पहले से बुरा ओके पहले से बुरा हम तो सोच रहे थे कि मौसम में बदलाओ होगा ओके लेकिन जो है और अच्छा हो जाएगा लेकिन बदलाओ क्या हुआ मौसम तो चेंज हुआ लेकिन पहले से भी और अधिक खराब मौसम हो अगला परग्राफ देखते हैं साथियो next परग्राफ अगला परग्राफ हमारा कहता है दो जन्वरी कब दो जन्वरी को सूर्य दै जैसी सूर्य का उधा होता है उसी समय लहरें बहुत ज़दा विसाल थी बहुत उचाज्यों तक उठ रही थी जब नाव प्रतेक लहर की चोटी तक पहुंचती थी तो हमें अपने अनंत दीरगा कार समुद्र अपनी ओर आता हुआ दिखाई देता था ऐसा लगता था जैसे समुद्र की लहरें बस उपर हमारी नाओ की ओर ही दौडती हुई चली आ रही हूँ चीकती हुई पबन और हवा इतनी तेज थी हवा की आवाज इतनी तेज थी ऐसा लग रहा था जैसे दाहारती हुई पबन चीकती हुई पबन जो है पबने या फुहार जो हलकी हलकी बूंदों की फुहार कानों में चुपती थी हमने नाओ के पिछले भाग में बांध लिया हमने प्रतिक चीज को दोहरा बांध दिया था जिसे की जीवन रक्षा कुबड़े की बेड़े की ड्रिल की रक्षा तारे बांधी और जल रोदक कपड़े तथा लाइफ जैकेट पहनी तथा प्रतिक चा करने लगे अब उन्होंनी उस तुफान से उस खराब मौसम से बचने के लिए क्या-क्या उपाई किये जरा एक बार फिर समझो यहाँ पर हमने प्रतिक चीज को जो भी जहाज पर जो भी नाओ पर चीजें थी हमारी बस्तुएं थी उनको दोहरा बांध दिया अपने जीवर रक्षक के बेड़े की ड्रिल की रक्षा से जो थी वो क्या थी कुछ महाँ पर तार बगएरा रखे थी उन तार को बेतरीन तरीके से बांध दिया और जो जल रोधक कपड़े थे और लाइफ जैकेट पहनी जल रोधक और लाइफ जो जैकेट होती है उसको पहल लिया और प्रतिक्चा करने लगे कि खतरा कब आ जाए हमें कुछ पता नहीं था इसलिए ये सबी पहले से ही तयार थे तो एक बार चैप्टर का नाम हमारे सा जाए अगर हम सब साथ हों ओके तो देखिएगा घोर अब क्या हुआ कि इस पारग्राम में साथियों समझेगा कि फर्स्ट इंडिकेशन आप इंबेंटिंग डिजैस्टर केम तो आवाउट 6 पीम जैसे घोर सा निकिट बिपत्ती का संकीत लगवग 6 वजे आया बहुत ही अनिष्ट सूचक इस ता बहुत ज़्यादा अनिष्ट सूचक था इस तब्बे कर देने वाला दुखी कर देने वाला परिशान करने वाला एक डिजैस्टर था बहुत बड़ा दुपान था ओके बिद एन ओमनियास साइलेंस अर्थाद जिसे हम कहते हैं कुछ ऐसी सूचन यानि कि आनिष्ट कर देने वाला हमारे साथ कुछ बुरा करने के साथ ही ओमनियास साइलेंस कहते हैं इसे क्या कहते हैं साथ ही ओमनियास साइलेंस अब हुआ यहां से थोड़ा सा चेंज करते हैं कहानी को यह आगे बढ़ते जा रहे थे लगातार हबा रुक रुक कर यानि बढ़ता हुआ सोर सुनाई पड़ा तथा एक बिसाल बादल नाओ के पीछे मीनार की तरह खड़ा हो गया इसके बाद मैं ये जानकर डर गया कि ये बादल नहीं था बलकि लहरे थी जैसी जैसी मैंने पहले कभी भी ऐसी लहरे नहीं देखी बह पूरी तरह लंबवत थी तथा दूसरी लहरों की अपिक्छा दुगनी बड़ी थी उसकी भयाबय चोटी टकराने को तयार थी यानि कि वो बहत ही भैंकर तुफान था और तुफान की हवाएं भी बह रही थी काली घटा चागे थी और लहरे जो हैं वो कभी ऊपर उठ रही थी तो कभी नीचे गिर रही थी बादल जो है गरज बढ़कर गलगला हाट बन गया था बादल जो है वो गलगला रहा था ठंडरिंग कर रहा था और नाव का पिछला भाग लहर की ओर उठ गया था जैसे जैसे लहरें आते थी नाव भी उन लहरों के जोके के साथ में उठ जाती थी और एक पल के लिए मैंने सुचा नाव जो है वो लहर के उपर चड़ जाएगी लेकिन उसी समय बहंकर दामाके से नाव का डेक हिल गया हरे सफेद पानी की प्रिचंद धारा नाव पर तूट पड़ी मेरा सिर पहिये से टक्रा गया तथा मुझे ऐसास था कि मैं नाव पर से ओड़कर धारा में डूब रहा था यानि कि अब ये नाव में से अलग होकर के उन्हें ऐसा लगा कि बहे समुद्र की धारा में डूबने लग रहा था मैंने अपनी आती हुई मृत्य को स्विकार कर लिया था जब मैं बेहोस हो रहा था तो मैं पूरे तरीके से सान था मुझे ऐसा लगा कि अब मैं डूब ही जाओंगा मर जाओंगा देरे देरे हम अनकॉंसियस हो रहे थे बेहोस हो रहे थे आगे नाइन पैराग्राफ मेरा सिर अचानक पानी से बाहर निकला और जो हमारी नाव थी नाव का क्या नाम था बेबाकर कुछ मीटर पर लगभग उलड़ सी गई थी जो उसकी नाव थी उसका नाम था बेबाकर कुछ मीटर उलड़ सी गई थी उसके मस्तूल छैतिज हो गए थे फिर एक लहर ने उसे धकेल कर सीधा कर दिया एक लहर और आई और उस लहर के जोके के साथ हमारी जो नाव तिर्ची हो गई थी वो फिर से सीधी हो गई मेरी जीवन रक्षा तार जटके से कस गई थी मैंने गाड किसको गाड रेल्स को पकड़ लिया तथा हाबा में से तैर कर बेबाकर की मुख्य लंबी कड़ी में गया उसके बाद लहरों ने डेक पर कपड़े की गुडिया की तरह इदर उदर पढ़का मेरी बाही पसलिया चटक गई मेरा मुह खोन तथा तूटे दातों से भर गया यानि कि बड़ा भैंकर तूफान था जब इसने नाओ के जो तार बाद रखे थे उन तारों को पकड़ा फिर भी नाओ जो है इस्थिर नहीं थी वो नाओ की जो समुद्र में लहरें थी वो नाओ को इधर उधर हिला रही थी इस से लेखक को भी काफी छती पहुँची काफी हानी पहुँची ऐसा लग रहा था जैसे गुड़िया की तरह जो है बहनाओ की जमी पर इधर उधर उधर पठक रहा हो उसकी पसली भी बाइं पसलियां भी तूट गए थी मूँ से खून निकलाया और उसके मूँ के सबी दात भी तूट गए जैसे जैसे मैंने पहिया डूड़ा नाओ का इस टन अगली लहर के लिए सीधा किया पहिये को पकड़े रखा तो ये देखो कितना भैंकर दूफान था और उसे अपनी यात्रा को समुद्री यात्रा पहले आप लोग जानते हैं पहले बहुत ज़्यादा समुद्री यात्राओं के जाते थी हमारा बयापार भी सबी समुद्री यात्राओं पर ही आधारित होता था और समुद्री यात्रा खत्रों से खाली नहीं होती थी तो यहाँ पर भी हर जगाए पानी ही पानी था मुझे लग रहा था कि नाव में नीचे पानी था लेकिन मैं संतुलन चक्र छोड़ कर जाने का सहास नहीं कर सकता था उसे ऐसा लगा नाव में पानी भर गया हो और नाव के नीचे पानी भर गया हो लेकिन फिर भी लेखक जो समुद्री आत्रा करने के लिए जा रहा था वैं बिल्कुल भी छोड़ने को तयार नहीं था इसके बाद ओके फल का अचाना खोल गया तथा मेरी प्रिकट हुई हम डूब रहे थे बहचिलाई डैक टूट फूट गए हैं मेरी नाव पानी से भरी हुई थी अब लेखक की जो नाव थी वो पूरी तरीके से पानी से समाई हुई थी लैरी तता हर्व पागलों की तरहे पम्प से जो use नाविक थे अमेरिकन नाविक थे ये लैरी तता हर्व पिछले हमने नाम बताया था इन दोनों का पागलों की तरहे पंप से पानी बहार निकाल रहे थे तूटे हुए सहतीर तेड़े मेड़े लटके हुए थे तथा नावदाईं कोर से दाईं तरफ से अंदर की ओर उबरी हुई थी कपड़े ट्राकरी नकसे डिबबे तथा खिलाओं ने गहरे पानी में उचल रहे थे यानिकी सब पानी में तैर रहे थे और ये इसके बाद 12th नंबर का देखो इसमें इंगलिस अपने आप पड़े हिंदी मैं एक्स्प्लेन कर रहा हूँ जिससे कि आपको चैप्टर को समझ में थोड़ी मदद मिल जाए और साथ यह मैंने पहले भी बता है कि वीडियो को जादे से जादा है सेयर करो और सस्क्राइब करो जिससे कि मैं कुछ भी नया डालूं नई वीडियो बना करके डालूं उसका नोटिपिकिशन आप तक पहुंच जाए आगे देखो कुछ तैर कर कुछ रेंग कर मैं बच्चों के कैबिन में पहुंचा तुम ठीक हो यानि कि कुछ तैर कर कुछ रेंग कर ओके इसके बाद बच्चों के कैबिन में पहुंच गया और उनसे उनका हालचाल पूछा कि तुम ठीक हो मैंने पूछा हाँ उन्होंने उपर की बर्द से उत्तर दिया ओके लेकिन मेरा सिर दुखता है आँखों के ऊपर एक बड़े गुमट की ओर संतेद करते हुए ओके शिव ने कहा मेरे पास टक कर खाये सिरों के विशह में चिंता करने का समय नहीं था इसके बाद नेक्स्ट हतवडा पेज तथा कैनवास लेकर मैं बहुत कटनाई से डैक पर वापस आया नाव दाई और से तूट कर खुलने के कारण जो नाव थी उसकी वो दाई और से तूट कर खुलने के कारण परतेक लहर के टकराने से पानी अंदर आ रहा था यदि मैंने मरमत ना की तो हम निश्चे ही डूब जाएंगे इसके बाद क्या हुआ साथियो मैंने किसी ना किसी तरह खुले सुराखों पर कैनवास खीच कर जड़ दी और दरवाजे को जल रोदक कवर से पक्का कर दिया थोड़ा पानी फिर भी नीचे से बह कर आता रहा लेकिन अधिकतर पानी साइड पर से मुड़ कर बहने लगा इसके बाद इस वीडियो का दोस्तो अंतिम पैरग्राफ और आगे की वीडियो आगे का पैरग्राफ नेक्स वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे जब कैविन के आस पास तैरते हुए ओके कचरे के हैंड पंप रूदने लगे और बिजली का पंप सौर्ट सर्किट हो गया तो और समस्याई खड़ी हो गई पानी का इस तर खतरनाव तरीके से बढ़ने लगा मैंने डैक पर बापस आकर देखा कि हमारे दो अतरिक्त पंप जटके से तूड कर नाओं से अलग गिर गए हैं और साथ ही आग वाला पंप जो है वो तिक आग वाला जो पाल था या तिकोना पाल या डिंगिया ओके तथा प्रमुक लंगर भी इस सब बहां से निकल करके जो है वो अलग हो चुके थे तो आगे हम दोस्तों अगले वीडियो में डिसकस करेंगे आज के लिए इतना ही जै हिन जै भारत दोस्तों